Hi friends, Shahi Pathshala YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हम लोग दरोगा परीक्षा के लिए प्रैक्टिस सेट को प्रैक्टिस कर रहे हैं और इसी कड़ी में आज हम लोग प्रैक्टिस करने वाले हैं mock test 30 को। इससे पहले हम लोगों ने 29 मॉक टेस्ट को प्रैक्टिस कर लिया है। तो जो प्रैक्टिस सेट आप लोग देख रहे हैं, प्रैक्टिस सेट पर मैंने काफ़ी मेहनत किया है और आपके प्रयास से, आपके सहयोग से चैनल का प्रोग्रेस भी हुआ है। आप तमाम व्यूअर्स के प्रति मैं विशेष रूप से आभार व्यक्त करता हूं कि आप लोगों ने Shahi Pathshala का सहयोग किया है, नियमित रूप से वीडियो को देखा है और मैं प्रैक्टिस सेट को तैयार करने में ईमानदारी से मेहनत करता हूं और आपसे भी चैनल के प्रोग्रेस में सहयोग की उम्मीद करता हूं। उंगलियों को कष्ट दीजिए और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दिया कीजिए। तो आइए देर न करते हुए हम लोग शुरू करते हैं mock test 30 को। आज का पहला प्रश्न है, वातावरण मुख्य रूप से किसके द्वारा गर्म होता है? विकल्प ए लघु तरंग विकिरण के द्वारा, विकल्प बी दीर्घ तरंग स्थलीय विकिरण के द्वारा, विकल्प सी परावर्तित और सौर विकिरण के द्वारा, विकल्प डी बिखरी हुई सौर विकिरण के द्वारा। तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा विकल्प बी दीर्घ तरंग स्थलीय विकिरण के द्वारा। वातावरण मुख्य रूप से किसके द्वारा गर्म होता है? तो गर्म होता है दीर्घ तरंग स्थलीय विकिरण के द्वारा। होता क्या है कि पृथ्वी को जो सूर्य ताप प्राप्त होता है वह लघु तरंगों से प्राप्त होता है। पृथ्वी को जो सूर्य का ताप प्राप्त होता है किस रूप में प्राप्त होता है? लघु तरंग के रूप में प्राप्त होता है। और पृथ्वी जब गर्म हो जाता है तो गर्म होने के बाद पृथ्वी अपने आप में एक विकिरण पिंड बन जाता है। पृथ्वी के गर्म होने के बाद पृथ्वी अपने आप में एक विकिरण पिंड बन जाता है और यह लंबी तरंग के रूप में वातावरण को ऊर्जा प्रदान करने लगता है। ठीक है, तो वातावरण मुख्य रूप से किसके द्वारा गर्म होता है? तो पृथ्वी के द्वारा छोड़े गए दीर्घ तरंग के द्वारा। ठीक है, तो यहां पर सही जवाब हो जाएगा दीर्घ तरंग स्थलीय विकिरण के द्वारा। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27 पर। 27 हमारा प्रश्न कहता है, चेदी वंशीय राजा खारवेल के बारे में जानकारी का प्राथमिक स्रोत क्या है? ए वेद, बी हाथी गुम्फा शिलालेख, सी अशोक के शिलालेख, डी गुफाओं के चित्र। तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा विकल्प बी हाथी गुम्फा शिलालेख। चेदी वंशीय राजा खारवेल के बारे में जानकारी का प्राथमिक स्रोत जो है वह हाथी गुम्फा शिलालेख है। हाथी गुम्फा शिलालेख ओडिशा के पुरी जिला में स्थित उदयगिरी खंडगिरी पहाड़ियों पर स्थित है। इस अभिलेख, इस शिलालेख की भाषा जो है भाषा प्राकृत है और लिपि ब्राह्मी है। तो याद रखिएगा हाथी गुम्फा अभिलेख कहाँ है? तो हाथी गुम्फा अभिलेख उड़ीसा के पुरी जिला में स्थित है। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पर।
अट्ठाईसवां प्रश्न हमारा कहता है कि 1940 में, कब? 1940 में विनोबा भावे ने व्यक्तिगत सत्याग्रह कहाँ से आरंभ किया था? ए वायनाड केरल, बी खेड़ा जिले के नडियाद गुजरात, सी पवनार महाराष्ट्र और डी त्रिची तमिलनाडु। तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा आपका विकल्प सी पवनार महाराष्ट्र। 1940 में विनोबा भावे ने व्यक्तिगत सत्याग्रह कहाँ से प्रारंभ किया? तो सही जवाब हो जाएगा आपका पवनार महाराष्ट्र में। आचार्य विनोबा भावे ने 1940 में महाराष्ट्र के पवनार से व्यक्तिगत सत्याग्रह की शुरुआत की और पहले सत्याग्रह के रूप में विनोबा भावे को जाना जाता है और दूसरे सत्याग्रही कौन हुए? पंडित जवाहरलाल नेहरू। पहले सत्याग्रही के रूप में विनोबा भावे और दूसरे सत्याग्रही के रूप में पंडित जवाहरलाल नेहरू को जाना जाता है। याद रखिएगा 1940 में विनोबा भावे ने व्यक्तिगत सत्याग्रह कहाँ से प्रारंभ किया? तो पवनार महाराष्ट्र से। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 29। सारनाथ अभिलेख में सम्राट अशोक का नाम इस प्रकार है। ए बुद्ध शाक्य, बी देवानाम प्रिय, सी धर्माशोक, डी प्रियदर्शी। तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा विकल्प सी धर्माशोक। यानी सारनाथ अभिलेख में सम्राट अशोक का नाम जो है धर्माशोक प्राप्त होता है। सारनाथ अभिलेख में सम्राट अशोक का नाम धर्माशोक मिलता है यानी प्राप्त होता है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 30 पर। क्वेश्चन नंबर 30 हमारा कहता है कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने किसके लिए प्राचीन ग्रंथों का हवाला दिया? ठीक है, चार विकल्प है आपके पास। पहला है सती प्रथा समाप्त करने के लिए, बी है लड़कियां पढ़ सके, सी है विधवा विवाह हो सके, डी है सभी जातियों में समानता के लिए। आपको बताना है कि किसके लिए ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने प्राचीन ग्रंथों का हवाला दिया। तो यहाँ पर सही जवाब है आपका विकल्प सी, विधवा विवाह हो सके, इसके लिए ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने प्राचीन ग्रंथों का हवाला दिया। विकल्प सी यहाँ पर सही उत्तर हो जाता है। ईश्वर चंद्र विद्यासागर 19वीं सदी के एक भारतीय शिक्षक और समाज सुधारक थे। उन्हें बंगाली गद्य का जनक भी कहा जाता है। ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने प्राचीन ग्रंथों का उपयोग यह सुझाव देने के लिए किया कि विधवाएं पुनर्विवाह कर सके, यानी विधवाओं का फिर से विवाह हो सके। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने किसके लिए प्राचीन ग्रंथों का हवाला दिया? तो विधवा विवाह हो सके इसके लिए। आइए चलते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31 पर। 31 हमारा कहता है कि गांधी इरविन समझौता भारत के निम्नलिखित में से किस आंदोलन से संबंधित था? गांधी इरविन समझौता जो है भारत के किस आंदोलन से संबंधित था? ए रॉलेट सत्याग्रह, बी सविनय अवज्ञा आंदोलन, सी असहयोग आंदोलन, डी भारत छोड़ो आंदोलन। तो यहाँ पर विकल्प बी सही जवाब हो जाएगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन। गांधी इरविन समझौता भारत के सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित था।
गांधी के द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन के एक भाग के रूप में दांडी यात्रा शुरू की गई थी। गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को, डेट आप याद रखेंगे, गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को गांधी और इरविन के बीच एक राजनीतिक समझौता होता है। ठीक है, इस समझौते की विभिन्न शर्तें हैं। आप गांधी इरविन समझौता में हुए विभिन्न शर्तों को कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 32 पर। 32 हमारा प्रश्न है, बालों की सेटिंग के लिए ब्यूटी पार्लर में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? आप लोग पार्लर नहीं लेकिन सैलून जरूर जाते हैं, आप लोग भी बाल को सेटिंग करवाते हैं और लड़कियां पार्लर में बाल सेटिंग करवाती हैं, तो आपको यह ध्यान रखना है कि बा, बालों का जो सेटिंग करते हैं तो पार्लर में किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है। ए क्लोरीन का, बी सल्फर का, सी फास्फोरस का और डी सिलिकॉन का। किसका प्रयोग किया जाता है? विकल्प बी यहाँ पर सही जवाब है, सल्फर यानी गंधक का। बालों की सेटिंग के लिए ब्यूटी पार्लर में सल्फर यानी गंधक का प्रयोग किया जाता है। याद रखेंगे, बालों की सेटिंग के लिए सल्फर यानी गंधक का प्रयोग किया जाता है। आइए क्वेश्चन नंबर 33 पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है? तो चार विकल्प में से आपको बताना है कि कौन सी सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है। विकल्प ए थायराइड, विकल्प बी पैराथायराइड, विकल्प सी अधिवृक्क और विकल्प डी पिट्यूटरी। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिट्यूटरी ग्लैंड सबसे छोटी ग्रंथि है और इसको मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं। और सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर विकल्प ए थायराइड ग्लैंड। शरीर के सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि जो है वह थायराइड ग्लैंड है। थायराइड ग्लैंड के बारे में जैसा आप लोगों को मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था कि थायराइड ग्लैंड जो है पूरे शरीर की उपापचयी क्रिया को यानी मेटाबॉलिज्म को नियंत्रित करता है। थायराइड ग्लैंड से थायरॉक्सिन हार्मोन का स्राव होता है। इसमें हार्मोन निर्माण के लिए यानी थायरॉक्सिन के निर्माण के लिए आयोडीन का उपयोग होता है। थायराइड ग्रंथि सभी प्रकार की उपापचयी क्रिया को नियंत्रित करता है और इस थायराइड ग्लैंड को बड़ा हो जाने की क्रिया को जो रोग कहते हैं उसको ग्वाइटर बोलते हैं, घेघा बोलते हैं, गलगंट बोलते हैं, इस प्रकार से नाम से उसको पुकारते हैं। ठीक है, तो ये कैसे होता है? आयोडीन की कमी से होता है। घेघा, गलगंट, ग्वाइटर कैसे होता है? आयोडीन की कमी से होता है। उसके बाद आते हैं पाराथायराइड पर। पाराथायराइड ग्लैंड से स्रावित हार्मोन जो है यह शरीर में कैल्शियम की मात्रा को नियंत्रित करता है। अधिवृक्क ग्रंथि से उड़ो और लड़ो हार्मोन स्रावित होता है। अधिवृक्क ग्रंथि से उड़ो और लड़ो हार्मोन स्रावित होता है और अधिवृक्क ग्रंथि से जो हार्मोन स्रावित होता है वह शरीर में हृदय की धड़कन और रक्तचाप को नियंत्रित करता है। और पिट्यूटरी ग्लैंड सबसे छोटी ग्रंथि है शरीर की और यह सभी ग्रंथियों का संचालन करता है, इसलिए पीयूष ग्रंथि को, पिट्यूटरी ग्लैंड को मास्टर ग्लैंड कहते हैं। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 34 पर। 34 हमारा प्रश्न कहता है निम्नलिखित में से कौन बी समूह विटामिन के बारे में सही है? बी समूह यानी बी कॉम्प्लेक्स विटामिन के बारे में सही है। विकल्प ए उनमें से अधिकांश कार्बनिक अम्ल है, विकल्प बी उनमें से अधिकांश पानी में घुलनशील है, विकल्प सी उनमें से अधिकांश शरीर में संश्लेषित होते हैं यानी शरीर में ही बन जाता है, विकल्प डी उनमें से ज़्यादातर वसा में घुलनशील है। तो यहाँ पर विकल्प बी जो है आपका सही होगा, क्योंकि आप जानते हैं कि विटामिन बी और विटामिन सी जो है यह जल में घुलनशील है, जबकि ए, डी, ई और के जो है यह वसा में घुलनशील विटामिन है। तो यहाँ पर विटामिन बी जो है, विटामिन बी समूह का मतलब हुआ विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के बारे में यह सही है कि वह अधिकांश जो है पानी में, जल में घुलनशील होता है। आइए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 35 पर। भौगोलिक अध्ययन में शैल शब्द से क्या तात्पर्य है? भौगोलिक अध्ययन में शैल शब्द से क्या तात्पर्य है? विकल्प ए मिट्टी के नरम एवं छोटे छोटे कण, विकल्प बी मिट्टी के कठोर एवं छोटे छोटे कण, विकल्प सी मिट्टी के कठोर एवं बड़े बड़े कण और विकल्प डी समस्त पदार्थ जिसमें जिससे भूपटल बना है। तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा विकल्प डी समस्त पदार्थ जिससे भूपटल बना है। भौगोलिक अध्ययन में शैल शब्द का क्या तात्पर्य है कि वह सभी पदार्थ जिससे भूपटल तैयार हुआ है, बना है। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 36 पर। 36 हमारा प्रश्न कहता है टेथिस सागर नामक भूसन्नति के दक्षिण तट पर निम्न में से कौन थे? A Gondwana land, B Laurasia, C Arabian shield और डी साइबेरियन शील्ड। तो यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? विकल्प ए गोंडवाना लैंड। टेथिस सागर गोंडवाना लैंड और लॉरेशियन के मध्य स्थित एक सागर के रूप में कल्पित किया जाता है कि ऐसी कल्पना की जाती है कि यहाँ पर एक टेथिस सागर नाम का गड्ढा हुआ करता होगा जो एक छिछला और सकरा था और इसी सागर में जमा अवसादों के प्लेट विवर्तनिकी के परिणाम स्वरूप गोंडवाना लैंड के यूरेशियन प्लेट के टकराने के कारण क्या हुआ, हिमालय पर्वतों की रचना हुई। तो टेथिस सागर के दक्षिण में गोंडवाना लैंड। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 37। बंगाल में सामाजिक धार्मिक सुधारों के बंगाल में सामाजिक धार्मिक सुधारों में अग्रदूत आत्मीय सभा की स्थापना किसने किया?
तो यहाँ पर दोनों में से दो बातें हैं, एक है सामाजिक धार्मिक सुधारों का अग्रदूत भी और दूसरा है कि आत्मीय सभा का संस्थापक भी। तो दोनों में से जो भी आपको याद होगा, दोनों बातों में से किसी से भी उत्तर लिया जा सकता है। चार विकल्प है, विवेकानंद, बी दयानंद सरस्वती, सी राजा राम मोहन राय और डी अरविंदो। तो यहाँ पर विकल्प सी जो है सही जवाब हो जाता है, राजा राम मोहन राय। बंगाल में सामाजिक धार्मिक सुधारों के अग्रदूत राजा राम मोहन राय को कहा जाता है और आत्मीय सभा की स्थापना भी राजा राम मोहन राय ने ही किया था। राजा राम मोहन राय को राष्ट्रवाद का जनक, सामाजिक धार्मिक सुधारों का अग्रदूत, भारतीय पुनर्जागरण का पिता, युग पुरुष, आधुनिक भारत का प्रथम पुरुष आदि नामों से जाना जाता है। राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना 1815 ईस्वी में, ब्रह्म समाज की स्थापना, वेदांत कॉलेज की स्थापना और इसके साथ लॉर्ड विलियम बेंटिंक के साथ मिलकर अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा के उन्मूलन को भी अंजाम दिया। तो सभी बातों को आप अच्छे से याद रखेंगे। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 38 पर। भारत में मौलिक अधिकारों के संबंध में निम्न वक्तव्यों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, ये राज्यकृत्य के विरुद्ध एक गारंटी है। दूसरा है, ये संविधान के भाग 3 में सूचीबद्ध है। तीसरा है, सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक न्याय सुनिश्चित करता है। और चौथा है, यह संयुक्त राज्य अमेरिका में अधिकारों के बिल की भांति नहीं है। तो आपको बताना है कि नीचे दिए गए कूटों से सही उत्तर चुनिए। आपको बताना है कि कौन-कौन से कथन सत्य है। ए है, ए तथा 2 सही है, बी है 2 तथा 3 सही है, सी है 1, 2 तथा 3 सही है और डी है 2, 3 तथा 4 सही है। तो यहाँ पर विकल्प सी सही हो जाएगा, 1, 2 और 3 सही है। यानी भारत के मौलिक अधिकारों के संबंध में कि ये राज्य कृत्य के विरुद्ध एक गारंटी है, ये भी सही है। दूसरा है, यह संविधान के भाग 3 में सूचीबद्ध है, तो मौलिक अधिकार जो है संविधान के भाग 3 में सूचीबद्ध है, यह भी सही है। तीसरा है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय सुनिश्चित करता है, यह भी सही है। तो ये तीन बातें बिल्कुल मौलिक अधिकारों से रिलेटेड सही है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39 पर। अनुसूचित जनजाति का दर्जा आपको बताना है कि ए हिंदुओं तक सीमित है या धर्मनिष्ठ से तटस्थ है, सी हिंदुओं एवं ईसाइयों तक सीमित है, डी हिंदुओं एवं मुस्लिमों तक सीमित है। आपको बताना है कि अनुसूचित जनजाति का दर्जा जो है कि कहाँ तक दिया जाता है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी, यानी धर्मनिष्ठा से तटस्थ है। अनुसूचित जनजाति का दर्जा जो है वह धर्मनिष्ठा से तटस्थ है। याद रखिएगा कि अनुसूचित जनजाति का दर्जा धर्मनिष्ठा से तटस्थ है, ठीक है। वह हिंदुओं तक सीमित नहीं है, हिंदुओं और ईसाइयों तक भी नहीं और हिंदुओं और मुस्लिमों तक भी नहीं। अनुसूचित जनजाति का दर्जा धर्मनिष्ठा से तटस्थ है। आइए चलते क्वेश्चन नंबर 40 पर। 40 प्रश्न में दिया गया है कि दो सूची है, उसको सुमेलित करना है और नीचे दिए गए कूट जो है आगे ये जो कूट दिया गया है इस कूट के हिसाब से आपको उत्तर का चयन करना है। सूची एक में है संविधान की अनुसूची दी गई है और सूची दो में उसका विषय दिया हुआ है। ए है चतुर्थ और एक में है भूमि सुधार, बी में है षष्ठम यानी छठी और दो में है भाषा, सी में है अष्टम यानी आठवीं और तीन में है राज्यसभा, डी में है नवम और चार में है जनजातीय क्षेत्र। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि चौथी अनुसूची में राज्यों का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व की बात करता है, यानी कि राज्यों का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व। यह अनुसूची चार में दिया गया है। चतुर्थ अनुसूची राज्यों का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व। और षष्ठम यानी छठी, छठी अनुसूची में जो है पूर्वोत्तर के चार राज्यों असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, फिर से बोल रहा हूं, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन का प्रावधान किया गया है। पूर्वोत्तर के चार राज्यों असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन का प्रावधान जो है कि छठी अनुसूची में किया गया है। तो जनजातीय क्षेत्र के बारे में किसमें है? तो छठी अनुसूची में। अब है अष्टम यानी आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया। आठवीं अनुसूची में कितने भाषा का उल्लेख है? 22 भाषाओं का उल्लेख है। और नौवीं अनुसूची में भूमि सुधार, नौवीं अनुसूची में क्या है? भूमि सुधार यानी संपत्ति के अधिकार की बात की गई है। तो एक चार नहीं एक तीन दो चार इस प्रकार से जिसमें होगा एक तीन और दो चार, विकल्प डी यहाँ पर क्या होगा? विकल्प डी बिल्कुल सही जवाब है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41 पर। भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली किसने कहा? भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली किसने कहा? A Ernest Barker, B N A Palkhivala, C Pandit Thakurdas Bhargava और डी के एम मुंशी। तो यहाँ पर विकल्प डी जो है सही जवाब हो जाएगा के एम मुंशी, यानी कन्हैयालाल मानिकलाल मुंशी। के एम मुंशी का पूरा नाम क्या है? कन्हैयालाल मानिकलाल मुंशी। यानी कन्हैयालाल मानिकलाल मुंशी ने जो प्रस्तावना है, प्रस्तावना को संविधान की जन्म कुंडली कहा है, ठीक ना। संविधान की प्रस्तावना को कन्हैयालाल मानिकलाल मुंशी ने क्या कहा है? जन्म कुंडली कहा है। उसके बाद मैंने उत्तर वाले प्रश्न में यहाँ पर लिख दिया है कि आर्नेस्ट वार्कर ने क्या कहा, तो संविधान की कुंजी कहा। प्रस्तावना को क्या कहा? आर्नेस्ट वार्कर ने संविधान की कुंजी कहा। एन ए पालकीवाला ने प्रस्तावना को क्या कहा? इन्होंने संविधान का पहचान पत्र कहा। भारतीय संविधान का पहचान पत्र प्रस्तावना को किसने कहा? एन ए पालकीवाला ने कहा। उसके बाद भारतीय संविधान की प्रस्तावना को संविधान की आत्मा किसने कहा? तो पंडित ठाकुरदास भार्गव ने कहा। तो यह आप याद रखेंगे, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट भी यहाँ से लेकर के रख सकते हैं। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 42 पर। 42 हमारा कहता है जिम्नोस्पर्म को नग्नबीजी कहा जाता है क्योंकि इसमें नहीं होता है। आपको बताना है क्या नहीं होता है जिस कारण से जिम्नोस्पर्म को नग्नबीजी कहा जाता है। ए भ्रूणपोष, बी भ्रूण, सी बीज चूल और डी अंडाशय। तो यहाँ पर विकल्प सी जो है सही जवाब होगा बीज चूल। यानी जिम्नोस्पर्म नग्नबीजी इसलिए कहा जाता है क्योंकि उसमें बीज चूल नहीं पाया जाता है। जिम्नोस्पर्म को विवृत बीजी या अनावृत बीजी या नग्न बीजी भी कहते हैं। जिम्नोस्पर्म को विवृत बीजी, अनावृत बीजी, नग्न बीजी इन नामों से भी जाना जाता है। जिम्नोस्पर्म कहते किसको हैं कि वैसे वृक्ष जिनके बीज फलों में और फूलों में बंद नहीं होते हैं, बल्कि क्या होता है कि छोटे टहनियों या शंकुओं में खुली अर्थात नग्न अवस्था में होते हैं। बीज चोल उसके ऊपर नहीं होता है, उसको जिम्नोस्पर्म या नग्न बीजी कहते हैं। अब ये जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म होता क्या है, अनावृत बीजी और आवृत बीजी होता क्या है? तो पादप वर्गीकरण में पुष्पी पौधों को, फूल वाले पौधों को दो भागों में बांटा गया है, एंजियोस्पर्म और जिम्नोस्पर्म। एंजियोस्पर्म यानी आवृत बीजी, आवृत बीजी का मतलब जिसमें बीज बीजपत्र से ढका होता है, जैसे धान, मक्का, गेहूं, चना, अरहर, ये सब, ठीक है। दूसरा होता है जिम्नोस्पर्म, अनावृत बीजी या नग्न बीजी। इसमें क्या होता है, बीज बीजपत्र से ढका हुआ नहीं रहता है, जैसे पाइनस, साइकस, देवदार, चीड़ इत्यादि वृक्ष जो है यह अनावृत बीजी के उदाहरण है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43 पर। 43 हमारा क्या कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण प्रोकैरियोटिक कोशिका का नहीं है। दो प्रकार की कोशिकाएं होती है, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक मानी पहले वाला कोशिका और यूकैरियोटिक बाद वाला डेवलप कोशिका, ठीक है। तो कहा गया है कि प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं होता है, तो क्या नहीं पाया जाता है?
ए, इनमें कोशिका भित्ति में सेल्यूलोज नहीं पाया जाता है। बी, डीएनए नग्न रहता है तथा हिस्टोन प्रोटीन अनुपस्थित रहता है। सी, इसमें केंद्रिका नहीं पाया जाता है। और डी, इसमें राइबोसोम 80S यानी 40 प्लस 60S प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया था कि प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाया जाता है, तो विकल्प डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा कि इसमें राइबोसोम जो है 80S प्रकार का नहीं होता है। कैसा होता है? 70S प्रकार का होता है। यूकैरियोटिक सेल में राइबोसोम जो है 80S प्रकार का होता है। प्रोकैरियोटिक सेल में राइबोसोम जो है कैसा होता है? 70S टाइप का होता है। ठीक है, अब जो है आपका कि कोशिका भित्ति में सेलुलोज नहीं पाया जाता है। प्रोकैरियोटिक सेल में जो है कि कोशिका भित्ति में सेलुलोज नहीं पाया जाता है। प्रोकैरियोटिक सेल में डीएनए नग्न रहता है और इसमें हिस्टोन प्रोटीन भी अनुपस्थित रहता है। प्रोकैरियोटिक सेल में केंद्रिका नहीं पाया जाता है। यूं समझिए कि अल्प विकसित या कम विकसित कोशिका को प्रोकैरियोटिक सेल और पूर्ण विकसित कोशिका को यूकैरियोटिक सेल कहते हैं। ठीक है, आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 44 पर। किस विद्वान ने स्थल विस्थापन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? किस विद्वान ने स्थल विस्थापन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? A Holmes, B F B Taylor, C Cuvier और डी सोलास। तो विकल्प बी जो है यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा एफ बी टेलर। किस विद्वान ने स्थल विस्थापन सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो एफ बी टेलर ने स्थल विद्वान स्थल विस्थापन सिद्धांत का प्रतिपादन किया। और एक प्रश्न इसी में से आता है कि एफ बी टेलर ने स्थल विस्थापन का सिद्धांत का प्रतिपादन कब से किया है? तो क्रिटेशियन क्रिटेशियस युग से। ठीक है, तो इस बात को भी मैंने उत्तर में इसलिए लिख दिया है क्रिटेशियस युग से कि एफ बी टेलर ने स्थल विस्थापन का सिद्धांत क्रिटेशियन क्रिटेशियस युग से किया है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45 पर। हाल ही में संतावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? हाल ही में संतावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है कि किसे प्रदान किया गया है? Nilmani Phukan, B G Shankar Kurup, D Damodar Mauzo और डी आशापूर्णा देवी। 45 यहाँ से अब आपका लगभग सभी के सभी करंट अफेयर्स से आधारित प्रश्न मैंने शामिल किया है। कभी-कभी एक दो हो जाता है, कभी-कभी तीन चार, जब जैसा मौका होता है। तो आज के मैंने सेट में आज के सेट में मैंने पाँच छः करंट अफेयर्स को रखा है। तो आपको बताना है कि संतावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है। तो विकल्प सी यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, दामोदर मौजो को जो है संतावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान जो है यह ज्ञानपीठ पुरस्कार होता है।
ठीक है, और यह आठवीं अनुसूची में शामिल सभी 22 भाषाओं के लिए यह पुरस्कार जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया जाता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ज्ञानपीठ पुरस्कार का जो स्थापना है यह वर्ष 1961 में किया गया था और इसके लिए जो राशि प्रदान की जाती है 11 लाख की राशि ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए प्रदान किया जाता है। प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार वर्ष 1965 में जी शंकर कुरूप को प्रदान किया गया था। विकल्प बी में आपका दिया हुआ है जी शंकर कुरूप, इनको वर्ष 1965 में प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया था मलयालम मलयालम भाषा में। ठीक है, उसके बाद पहली महिला जिसको ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है वो थी आशा पूर्णा देवी। इनको वर्ष 1976 में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था, बंगाली भाषा में बंगाली उपन्यास के लिए इनको दिया गया था। तो प्रथम महिला जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया आशा पूर्णा देवी 1976 में बंगाली भाषा के लिए। ठीक है, उसके बाद पिछला यानी 2020 का जो ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया वह नीलमणि फूकन को असमिया भाषा के लिए दिया गया था, विकल्प ए में है। और वर्तमान में जो 2021 का ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया है यह दामोदर मौजो को प्रदान किया गया है। भाषा भी याद रखेंगे कोंकणी भाषा के लिए, कोंकणी, ठीक है, कोंकणी भाषा के लिए जो है प्रदान किया गया है। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 पर। 46 हमारा कहता है भारतीय नौसेना द्वारा मेगा अभ्यास एम्फेक्स 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? भारतीय नौसेना के द्वारा यह अभ्यास आयोजित किया गया है, तो आपको बताना है कि कहाँ, गोवा में, उड़ीसा में, केरल में, आंध्र प्रदेश में। इसका सही जवाब होगा विकल्प डी, आंध्र प्रदेश में। यानी भारतीय नौसेना के द्वारा मेगा अभ्यास एम्फेक्स 2023 का आयोजन आंध्र प्रदेश के काकीनाडा जिले में जो है किया गया है। आइए नंबर है 47, भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन वंदे मेट्रो संचालित करने की घोषणा किसके द्वारा की गई है? भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन वंदे मेट्रो संचालित करने की घोषणा किसके द्वारा की गई है? यह घोषणा किया गया है अश्विनी वैष्णव के द्वारा। अश्विनी वैष्णव कौन है? तो अश्विनी वैष्णव भारत के रेल संचार और इलेक्ट्रॉनिक्स और संचार प्रौद्योगिकी मंत्री के रूप में कार्यरत हैं और हरित विकास के रूप में हरित हाइड्रोजन मिशन के तहत जो है कि वंदे मेट्रो ट्रेन ट्रेन जो है कि संचालित की जा रही है और यह जो कोई हाइड्रोजन ईंधन से चलने वाली ट्रेन होगी। तो हाइड्रोजन ट्रेन वंदे मेट्रो का संचालन की घोषणा अश्विनी वैष्णव के द्वारा किया गया है। आइए चलते क्वेश्चन नंबर 48 पर। बारहवीं सदी में निर्मित कंबोडिया के अंकोर वाट मंदिर से भी ऊंचा विश्व का सबसे बड़ा मंदिर कहाँ बनाया जा रहा है? तो बारहवीं सदी में निर्मित विश्व का सबसे बड़ा मंदिर है कंबोडिया का अंकोर वाट मंदिर, और इससे भी ऊंचा और बड़ा मंदिर जो है वह बिहार में बनाया जा रहा है, पूर्वी चंपारण में। बिहार में कहाँ पर? पूर्वी चंपारण में बनाया जा रहा है।
तो आइए उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 49 पर। 49 हमारा प्रश्न कहता है, भारतीय सैनिकों की वीरता और वरदान के लिए जाना जाने वाला हेलियोपोलिस स्मारक कहाँ स्थित है? A Jordan, B Iraq, C Iran, D मिस्र। तो सही जवाब हो जाएगा आपका विकल्प डी मिस्र। यानी भारतीय सैनिकों की वीरता वीरता और बलिदान के लिए जाना जाने वाला हेलियोपोलिस स्मारक जो है यह मिस्र में स्थित है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि चार दिवसीय अमेरिकी दौरा के बाद प्रधानमंत्री जो है कि मिस्र के दो दिन के दौरे पर गए थे और वहाँ मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फतह अल सीसी ने ऑर्डर ऑफ द नाइल सम्मान से प्रधानमंत्री को सम्मानित किया है। यह मिस्र का सर्वोच्च सम्मान है, ऑर्डर ऑफ द नाइल. याद रखना है सम्मान का नाम ऑर्डर ऑफ द नाइल, जो कि वहाँ के राष्ट्रपति अब्दुल अब्देल फतेह अल सीसी के द्वारा भारतीय प्रधानमंत्री को प्रदान किया गया है। और मिस्र की मिस्र जो है कि हम लोग पहले से जानते हैं कि मिस्र गीजा की पिरामिड के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। तो प्रधानमंत्री गीजा की पिरामिड देखने के लिए भी गए थे। उसके बाद वहाँ अल हकीम मस्जिद भी है, जहाँ बोहरा समुदाय के लोगों से मिले और मस्जिद का भी भ्रमण किए। तो मस्जिद का नाम भी याद रखेंगे, अल हकीम मस्जिद। कौन सा? अल हकीम मस्जिद। यहाँ बोहरा समुदाय के लोग रहते हैं। और भारतीय सैनिक जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था, प्रथम विश्व युद्ध के बाद जो है कि उन वहाँ पर काफ़ी बड़ी संख्या में, लगभग चार हज़ार की संख्या में, सैंतीस सौ कुछ है, इतनी बड़ी संख्या में भारतीय सैनिक मारे गए थे। तो उनकी वीरता और बलिदान के लिए जो है उनके स्मारक पर, शहीद सैनिकों के स्मारक पर श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए भारतीय प्रधानमंत्री हेलियोपोलिस पैलेस भी गए थे। तो ये याद रखना है आपको कि यह मिस्र में अवस्थित है। उसके बाद आज का अंतिम और लास्ट प्रश्न है पचासवां नंबर, हाल ही में किस देश ने समलैंगिक विवाह को वैध घोषित कर दिया है? तो समलैंगिक विवाह को वैध घोषित करने वाला देश आपको बताना है, A Estonia, B Ireland, C Somalia, Somania और डी बुल्गारिया। तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा आपका विकल्प ए एस्टोनिया। हाल ही में एस्टोनिया ने समलैंगिक विवाह को जो है कि वैध घोषित कर दिया है। समलैंगिक विवाह को वैध, यानी कि मेल मेल में भी शादी कर सकता है और फीमेल फीमेल से भी शादी करता है, इस बात को वैध घोषित कर दिया है। तो इस प्रकार बने रहिए Shahi Pathshala के साथ। Thanks for watching.